मेरे पिताजी कुछ दिन पहले गुजर गए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मेरे पिताजी किसान थे और हमने किसानी बहुत करीब से देखी है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि जब मैं यहां आया तो हॉल में बहुत कम लोग मौजूद थे,
ये डायस को थोड़ा सा आगे ले लेते ना साहब, मेहरबानी करके थोड़ा सा डायस को आगे ले लेते तो ज्यादा अच्छा होता।
मौजूद थे। कई बार कम संख्या देखकर, मुट्ठी भर लोग देखकर लोगों को घबराहट होती है, मुझे नहीं होती है। मालूम है क्यों? इसलिए नहीं होती है क्योंकि हमने खेती की है, हमने किसानी देखी है। तो हम लोग जब खेत जाते हैं तो मुट्ठी भर बीज लेकर के जाते हैं और खेतों में जब उसको बोते हैं तो बोरियों में फसल भर करके लाते हैं। इसीलिए आप सब लोग इतनी मुश्किलों के बावजूद यहां इस हॉल में मौजूद हैं। मैं आपका क्रांतिकर इस्तकबाल करता हूं, आपको जय भीम और लाल सलाम पेश करता हूं। दोस्तों, यहां पे एक पीढ़ी बैठी हुई है, माथुर साहब हैं, पेरिंदाजी हैं, बसंत शिंदे साहब हैं और आलोक खरे साहब हैं। कहते हैं कि ये लोग बूढ़े हैं, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। और मैं इसलिए नहीं मानता कि
मैं आपको गलत नहीं दे रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि आप कितनी दूर तक आ सकते हो। आपकी सोच खराब है, मेरी नहीं।
अरे आप लोग नीचे चले जाइए,
हाँ, मुझे मैं कितनी दूर दब जाऊँ तो दिख जाओगे, मगर मोदी को देख रहा हूँ। सोच तो सही रखो यार।
फोटो नहीं खिंचवाना है, मोदी जी फोटो खिंचवाएंगे, हमको नहीं खिंचवाना। तो मैं ये कह रहा था कि कहते हैं कि ये लोग बूढ़े हैं। अंग्रेजी में एक बात कही जाती है, age is number, young is feeling. वो हमसे भी ज्यादा जवान है, मैं उनको सलाम करता हूं और उनको एक बात कहना चाहता हूं। मैं देख पा रहा हूं, अभी एक साथी आए थे, माला डालते हुए उनकी आंखों में आंसू था। मैं बस आपको एक बात कहना चाहता हूं कि आपने जिस देश का सपना देखा है, जिसके लिए आपने अपनी जिंदगी लगाई है, खून पसीना लगाया है, जिस अंग्रेजों के खिलाफ लड़ करके आपने इस देश को मुक्त कराया है, इस देश को नहीं बर्बाद होने देंगे, इस बात का भरोसा आपको दिलाता हूं।
और यहां से, इंदौर की इस धरती से एक खुले जंग के ऐलान के साथ उनको कह देना चाहते हैं कि हमारे पास क्रांति बीज तैयार हो गया है। अगला प्रोग्राम इसी इंदौर में दशहरा मैदान में करेंगे। और इस देश के अंदर जो लड़ाई छिड़ी है, उस लड़ाई के संबंध में आपको बस एक बात कह देना चाहते हैं कि आप मुंह काला ही कर सकते हैं, क्योंकि आपका विचार काला है, आपकी टोपी काली है, लेकिन हमारे रगों में लाल रंग का खून बहता है, लाल रंग का खून बहता है और हमारे सर के ऊपर नीला आसमान है। तुम्हारे इस कालिख को हम खत्म करेंगे और तुम्हारी ये जो बुराई, यह अंधेरा और यह जो नफरत है, उसको मिटा करके छोड़ेंगे। इस बात का संकल्प लेते हैं। इनको क्या लगता है? इनको लगता है कि किसी को देशद्रोही कह देंगे, किसी को पाकिस्तानी कह देंगे, किसी को नक्सली कह देंगे, किसी को आतंकवादी कह देंगे तो इससे हम डर जाएंगे। इनको क्या लगता है कि कुछ लोगों पे ये गोलियां चला देंगे, कुछ को जेल में डाल देंगे, कुछ लोग परेशान होकर के आत्महत्या कर लेंगे तो इनसे हम डर जाएंगे। सुनो, जो डरा हुआ होता है वो डराता है। हम डरे हुए नहीं हैं, इसीलिए डराते नहीं हैं। जो डरा हुआ होता है वो डराता है। हमें किसी बात का डर नहीं है। और डर का एक मनोविज्ञान आपको बता देते हैं। डर की अपनी सीमा होती है, जैसे दर्द की अपनी सीमा होती है। मैंने मेहनत किया है खेत में, इसलिए मैं आपको बताता हूं कि एक ही जगह पर अगर बार बार जख्म होता है तो फिर जख्म में दर्द होना बंद हो जाता है। और रही बात डर की, कब तक डराओगे, कितना डराओगे, खौफ के आधार पे क्या बनाओगे, खौफ जदा इंसानों को लेकर के कैसे विकसित भारत बनाओगे? क्या खौफ जदा इंसानों को लेकर के विकसित भारत बनाया जा सकता है? और ये डराने की राजनीति क्या है? ये डराने की राजनीति ये है कि सम्राट ने जो कहा वो कानून है, रानी को जो पसंद है वही कला है, और राजघराने का जो चरित्र है वही समय समाज का चाल और चरित्र होता है। एक बात उनको याद दिलाना चाहते हैं, और इस बात के लिए हम मध्य प्रदेश की पुलिस को और इंदौर की पुलिस को कोटि कोटि धन्यवाद कहते हुए कहना चाहते हैं कि इस देश में पीछे जो तस्वीरें लगी हुई है इनकी कुर्बानियों से, और आज भारत छोड़ो आंदोलन का वर्षगांठ है, आज विश्व आदिवासी दिवस है, पीछे बिरसा मुंडा की तस्वीर लगी हुई है, तंतिया भील की तस्वीर लगी हुई है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और भगत सिंह की तस्वीर लगी हुई है। यह जो लड़ाई लड़ी गई अंग्रेजों के खिलाफ, उस लड़ाई को जीता गया, उसके बाद यह तिरंगा झंडा आज हमारे लाल किला पे फहरा रहा है। जो लड़ाई लड़ी गई, उस लड़ाई और संघर्ष की बदौलत ही दुनिया का एक उम्दा दस्तावेज तैयार किया गया जिसे हम भारतीय संविधान कहते हैं। और उस संविधान का असर आज भी है। उसी का नतीजा है राष्ट्रपति आपका, उपराष्ट्रपति आपका, प्रधानमंत्री आपका, मुख्यमंत्री आपका, फिर भी इंदौर में ये कार्यक्रम कर रहे हैं। ये कार्यक्रम इसलिए कर रहे हैं कि पुलिस शिवराज जी का कसम नहीं खाती है, भारतीय संविधान का कसम खाती है। और भारतीय संविधान हमको इस बात का इजाजत देता है कि बेबाकी से हम अपनी बात कह सकें, और उनके ऊपर संविधान का यह प्रावधान है, यह जिम्मेदारी है, यह दायित्व है कि ये उस बातचीत को शांतिपूर्वक कंडक्ट करवा रहे हैं। इसीलिए ये बार बार कोशिश करते हैं कि संविधान को बदल दिया जाए। अगर संविधान बदल दिया जाएगा और शाह जी का कहा हुआ ही कानून होगा तो ध्रुव सक्सेना को मध्य प्रदेश पुलिस पकड़ करके जेल में नहीं डालती। ध्रुव सक्सेना को मध्य प्रदेश की पुलिस ने पकड़ करके इसीलिए जेल में डाला क्योंकि वो कानून से बंधे हुए हैं और उनके ऊपर आरोप है कि उन्होंने पाकिस्तान के लिए जासूसी की। कोई नई बात नहीं है, यही करते रहे हैं ये। पहले ये अंग्रेजों की जासूसी करते थे, आजकल पाकिस्तान की जासूसी कर रहे हैं। और बहुत ही चालाकी से इन्होंने हमारे प्रतीकों, निशानों, चिन्हों, संस्कृति, इतिहास, विरासत को कब्जाने की कोशिश की है। लेकिन कहते हैं हमारे यहां कुत्ते को घी नहीं पचता है। कहते हैं कि कुत्ते को अगर घी की रोटी खिला दीजिए तो उसका सारा बाल निकल जाता है और उसका असली रंग, चमड़े का असली रंग सामने आ जाता है। सत्ता में आए हैं, बैठे हैं, अपना चाल चरित्र दिखा रहे हैं।
ये कह रहे हैं कि इस देश के कुछ लोग ऐसे हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं। आइए आपसे बहस करते हैं कि कौन देश को तोड़ना चाह रहा है। भारत का संविधान, उसकी प्रस्तावना और उसका प्रथम वाक्य क्या कहता है, सबको याद होगा, हो सकता है कि इनको ना याद हो। प्रथम वाक्य है अंग्रेजी में we the people of India और हिंदी में हम भारत के लोग। कहां संविधान कहता है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे? संविधान कहता है? संविधान एक बार भी बोल रहा है कि इस देश के मुसलमानों को डरा करके भीड़ द्वारा उसकी हत्या करवा करके इसी देश में उसको दोयम दर्जे का नागरिक बना करके रखा जाए और हिंदू राष्ट्र की स्थापना की जाए? संविधान कहता है क्या? कौन देश को तोड़ रहा है? कौन इस देश के संविधान को नहीं मानता है? कौन को, कौन किसको इस देश की परंपरा और इतिहास और विरासत पे भरोसा नहीं है? यह बहस करने वाली बात है और यह बहस होने नहीं देना चाहते हैं। अगर बहस होगी, बात चलेगी तो दूर तलक जाएगी और पूछा जाएगा कि आर एस एस का कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो फांसी पर चढ़ा है, उसका नाम बता दीजिए। और यहां मैं अजय कानगो साहब के साथ कानगो साहब के साथ आया था। उनके पिताजी पेरिन दाजी यहां बैठी हुई हैं, होमी दाजी, अजय लागू साहब, उन्होंने इंदौर शहर को बनाने में अपनी कुर्बानी दी है, खून पसीना बहाया है इस शहर को बनाने के लिए। और जानते हैं चौराहा किसके नाम पे है? वीर सावरकर के नाम पे। किस बात के वीर सावरकर हैं? वीर कौन होता है आप ही बताइए। जो अंग्रेजों से माफी मांगता है वो वीर होता है, जो हंसते हंसते फांसी पर झूल जाता है वो वीर होता है। यह सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं। बहस करेंगे, इतिहास पे बहस करेंगे, संस्कृति पे बहस करेंगे, आपके हिंदू राष्ट्र के विचारों पे बहस करेंगे। आपको मालूम है कि हिंदू धर्म क्या है? कितना जानते हैं आप अपने ही प्रतीकों को? भगवा रंग लेकर के आए थे आज, उनको पता है भगवा रंग का इतिहास क्या है? इस देश में किन लोगों ने भगवा रंग को उठाया है और भगवा रंग किसका प्रतीक है? हमारे तिरंगे में भी एक रंग है जो भगवा है। भगवा रंग वीरता का प्रतीक है, कायरता का प्रतीक नहीं है। और माफी मांगने वाला वीर नहीं हो सकता है, और उसके जो विरासत को लेकर आगे बढ़ने वाले हैं वो तो कतई वीर नहीं हो सकते हैं। कहते हैं बापा ही पूत पड़ापित घोरा, नहीं कुछ होते थोरबो थोरा। जिसके पुरखे ही वीर नहीं हो उनके बच्चे क्या वीर होंगे।
है हिम्मत, है हिम्मत, है साहस, करोगे बहस? कहां बहस करना चाहते हो? तुम्हारे विचारों पर बहस करना चाहते हैं, सवाल पूछना चाहते हैं तुमसे, दोगे हमारे सवालों का जवाब? क्या जानते हो तुम हिंदू धर्म को? भगवा रंग इस देश में संत तुकाराम की परंपरा का रंग है और ये इंदौर है जिसको मिनी हिंदुस्तान कहा जाता है। मराठ मराठों का राज रहा है यहां पे। संभाजी महाराज का रंग भगवा था, शिवाजी महाराज का रंग भगवा था। और उस भगवे रंग को अगर आप दूसरे धर्मों में भी ढूंढेंगे तो सत्य और अहिंसा का प्रतीक बुद्धिज्म का रंग भगवा है, जिसमें साफ साफ कहा गया है कि हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। वैष्णवों का रंग भगवा है। और वैष्णव के बारे में क्या कहते हैं? वैष्णव जनते तेने कहिए पीड़ पड़ाई जाने रे। जो भगवा रंग लेकर के गर्भवती महिलाओं के बच्चे का पेट चीर करके उसके बच्चे को तलवार से काट देते हैं, वो कैसे वैष्णव हैं और ये उनकी कौन सी अहिंसा है, ये कौन सा भगवा रंग है? यह सवाल मैं उनसे पूछना चाहता हूं। आपने इस देश के इतिहास को, इसकी विरासत को, इसकी संस्कृति को ना सिर्फ इस देश में बल्कि पूरी दुनिया में बदनाम किया है। आज लोग हमसे पूछते हैं कि क्या हो गया है हिंदुस्तान को। मैं jnu का विद्यार्थी हूं, एक सौ सैंतालीस देश के विद्यार्थी हमारे यहां पढ़ते हैं। इनके लिए वो देशद्रोही है, लेकिन भारत के राष्ट्रपति ने उसको बेस्ट university का अवार्ड दिया है इस साल का भी। और उस university में सवाल पूछा जा रहा है कि इस देश को हुआ क्या है। पूरी दुनिया में गाय घास खाती है, यहां गाय के नाम पे लोग इंसान खा रहे हैं। माता क्या होती है माता? क्या जानते हो तुम माता के बारे में? यशोदा को मालूम था कि कृष्ण उसके बेटा नहीं है, लेकिन वो देवकी से ज्यादा लाड़ प्यार यशोदा कृष्ण को करती थी। और तुम माता का नाम लेकर के किसी के पुत्र को मार दे रहे हो। जिसके पुत्र को तुम मार रहे हो उसकी माता नहीं है क्या? और क्या वो भारत माता नहीं है? यह सवाल मैं तुमसे पूछना चाहता हूं।